स्टुडेंट्स आज हम हिंदी स्वयड माला भूक में पढ़ेंगे चेंद्र बींदू की मात्रा क्या पढ़ेंगे हम चेंद्र बींदू का मात्रा कीसे KP question चंद्र बिंद्व का मात्रा कैसे लगता है एक लिप में आई चंद्र माँ उसके अंदर एक बिंती और रच यह वंगर इसको अनुंताइब बोलते हैं इसका उचारद जो हुगन करते हैं तो गय को लिए और नाघ से दोनों से उचारद होता है इसका जैसे यहां पर पर पढ य उसको थुदा दू यहां यहां है आप आप गले और नाख दूनों से आवाज आरही है आ प्र ँचांड है तो इसको चंद्रीद्डू को अनूनासित भी कहते हैं जो आगी लास पढ़ेंगे यहां ऌगी टिया है देखें और पढ़ेंगे एसको चांद हो जब चंद्रीद्डू की मात्रा लगी लाती यह सक्षर पर उसको थुड़ा रुक के पढ़ते हैं जैसे चंद उट, अंगूठा, बूंद, साब, बासूरी यहाँ दिया चंदरी बिंदो की मात्रा वाले सब्द इन्हें भी पढ़ें और लिखें इसको हम पढ़ेंगे और अपनी कॉपी में इसमें से दस सब्द लिखेंगे देखें पांच, बास, साब, दात, गाउं, छाउं, आच चंदरी बिंदो की मात्रा जहां पर लगा रहता है हम वहाँ पर थोड़ा रुख के पढ़ते हैं और आप देखेंगे तो हम जब इसका उचारट करेंगे तो हमारे गले और नाग दोनों से आवाज आती है और यह नीची का परग्राफ भी पढ़ेंगे और अपनी कॉपी में इसको हम लिखेंगे यहां पर दिया है ना मेरे गाउं का नाम चांदपुर है वह यहां से पांच किलो मीटर दूर है ऐसे परग्राफ को पढ़ेंगे करेंगे अब हम नेक्स्ट पेस्ट पे आएंगे अभ्यास चित्र पहचान कर उनकी नाम लिखे यह क्या है चांद बूंद बासुरी ठीक है यह क्या है चांद अब निम्री के दक्षरों को जोड़कर सब्द बिनाएंगे क्या है सप उट तांगा आंगन ठीक है अब यहां पे सही सब्द चुनकर खाले जगे भरिये हमारे गाओं का नाम क्या है चांद बूर यहां क्या रिखेंगे चांद बूर फिर घर के पास एक क्या है कुवां यहां क्या रिखेंगे कुवां फिर दादी हमें रोचक कहानियां सुनाती है यहां क्या लिखेंगे कहानिया ठीक है यह फैराग्राफ अब कंप्रिट करके हैं को ग्रूप पे सेंट करेंगे ओके बाई यहां क्या बटूब भूँ को बाईबन बना फिर दे लोगठेंगे प्रफ एक का यहां करेंगे यहां क्या बाईबन दे अ